हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं हूं Priyanka. आज की इस वीडियो लेक्चर सीरीज है, इसमें हम राजस्थान की पेंटिंग का सेकंड पार्ट कवर करने जा रहे हैं। इससे प्रीवियस हमने एक वीडियो लेक्चर है वो कंप्लीट किया था, जिसमें हमने राजस्थान की पेंटिंग का ओवरव्यू कवर किया था। साथ ही हमने ये जानने की कोशिश की थी कि एग्जाम में किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए हमने विभिन्न एग्जाम में पूछे हुए कुछ major P Y Q cover किए थे और उनके अकॉर्डिंग हमने यह जानने की कोशिश की थी कि एग्जाम में के ओरिएंटेड आपके राजस्थान की पेंटिंग वाला टॉपिक है उसमें कौन से जो पार्ट है वो इम्पोर्टेंट है और उनमें से आपसे किस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। आज भी हम इस वीडियो सीरीज़ के अंदर कुछ मेजर पी वाई क्यू लेंगे एंड थ्योरी पार्ट कवर करेंगे। तो जो भी हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर के अंदर रीड किया है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसे रिवाइज कर लेते हैं एंड देन हम उससे आगे का पार्ट है वो कवर करेंगे। जैसा कि हमने देखा था कि राजस्थान की पेंटिंग जिसकी स्टार्टिंग आपको 1500 एडी के अराउंडिंग देखने को मिलती है, फिर सात से पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान इसमें अजंता शैली का प्रभाव देखने को मिलता है। पंद्रहवीं से सत्रहवीं शताब्दी के दौरान इस पर मुगल शैली का प्रभाव देखने को मिलता है, जब इंडिया में मुगल आ जाते हैं और मुगलों के साथ राजस्थान के जो राजा थे उन्होंने संधियाँ करना स्टार्ट कर दी, तो राजस्थान की पेंटिंग पर भी उनका प्रभाव है वो आपको देखने को मिलता है। फिर कालांतर में आपको इसमें अपभ्रंश शैली और जैन शैली, गुजरात शैली का प्रभाव भी देखने को मिलेगा। तो राजस्थान की जो चित्रकला है इस पर आपको विभिन्न डायमेंशन है वो देखने को मिलते हैं। फिर हमने इसका वर्गीकरण किया था कि किस प्रकार क्लासिफिकेशन जो विभिन्न विद्वानों द्वारा किया गया है। इसमें हमने एक विद्वान का नाम देखा था, ओ सी गांगुली, आनंद कुमार स्वामी और आपके हेवल का। तो आनंद कुमार स्वामी, ओ सी गांगुली और हेवल, इन्होंने राजस्थान की चित्रकला को राजपूत चित्र चित्रशैली के रूप में क्लासिफिकेशन किया था। यानी कि इन्होंने बताया था कि राजस्थान की चित्रकला है वो किस रूप प्रकार की है, राजपूत चित्रकला के रूप में बताई थी। जो आनंद कुमार स्वामी है उन्होंने अपनी जो बुक थी राजपूत पेंटिंग जो 1916 में लिखी थी, उन उस पुस्तक में उन्होंने राजस्थान की चित्रकला है इसका फर्स्ट टाइम पर वैज्ञानिक विभाजन है वो किया था। इसके बाद में हमने देखा था, एक नाम हमने देखा था एस सी मेहता का। एस सी मेहता ने हिंदू शैली के रूप में क्लासिफिकेशन है वो राजस्थान की पेंटिंग का किया था। एंड अदर हमने नाम देखे थे राय कृष्ण दास और कर्नल जेम्स टोड का। राय कृष्ण दास है वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने राजस्थान की चित्रकला है उसे राजस्थानी चित्रकला के रूप में क्लासिफिकेशन है वो किया था। हमने बात की थी कि अगर आपको ऑप्शन में राजस्थानी चित्रकला वाले में राय कृष्ण दास नहीं मिलते हैं तो आपको दूसरा ऑप्शन जो चूज़ करना होगा वो कर्नल जेम्स टोड का है। कर्नल जेम्स टोड है, उन्होंने भी राजस्थान की जो पेंटिंग है उसे राजस्थानी चित्रकला के रूप में डिवाइड क्लासिफिकेशन है वो किया था। एंड इसके अलावा हमने एक नाम देखा था डब्ल्यू एच ब्राउन का। डब्ल्यू एच ब्राउन है, उन्होंने राजस्थान की चित्रकला है उसे राजपूत कला के रूप में क्लासिफिकेशन किया था। तो कला के रूप में कहने वाले थे डब्ल्यू एच ब्राउन। उनकी पुस्तक आपको देखने मिलेगी इंडियन पेंटिंग। राय कृष्ण दास है, उन्होंने राजस्थानी चित्रकला कहा था और उनकी जो बुक थी वो थी भारत की चित्रकला। वहीं एस सी मेहता, उन्होंने हिंदू शैली के रूप में क्लासिफिकेशन किया था और उनकी बुक थी स्टडी ऑफ इंडियन पेंटिंग।
इसके अलावा हमने देखे थे कि राजस्थान के जो प्राचीन चित्रित ग्रंथ है, जो आपके जैसलमेर में रखे हुए हैं, एक जिन सुन, जिन भद्रसूरी भंडार गृह तो उस संग्रहालय में रखे हुए हैं ओग नियुक्ति वृत्ति और दस वैतालिका सूत्र चूर्णी। तो ये राजस्थान के आपको क्या देखने मिलते हैं, प्राचीन चित्रित ग्रंथ ग्रंथ है, वो देखने मिलते हैं। इसके अलावा हमने राजस्थान की जो चित्रकला है, उसमें हमने प्रमुख व्यक्तित्व के संदर्भ में भी जानकारी कवर की थी। तो प्रमुख व्यक्तित्व है, उसमें हमने एक टर्म देखी थी आपकी, चितेरा की टर्म। चितेरा क्या होता है, जो पेंटर होता है उसी को क्या कहा जाता है, चितेरा कहा जाता है। इसमें हमने कुछ मेजर चितेरे कवर किए थे, जिसमें हमने भैंस के चितेरे के रूप में देखा परमानंद चोयल का नाम, स्वान के चितेरे के रूप में हमने देखा था जगमोहन माथेड़िया का नाम, आपके गाँव के चितेरे के रूप में हमने भूर सिंह शेखावत का नाम देखा था, नीट के चितेरे के रूप में सौभाग्यमल गहलोत का नाम कवर किया था। एंड अदर आपके बच जाते हैं तो भीलों के चितेरे, तो भीलों के चितेरे के रूप में हमने गोवर्धन लाल बाबा है उनका नाम कवर किया था। तो ये कुछ मेजर हमने पेंटर के देखे थे जिन्हें किसी विशेष क्षेत्र विशेष में ख्याति प्राप्त होने के कारण उन्हें एक उपाधि, एक टाइटल दिया गया है, चितेरे का टाइटल। इसमें परमानंद चोयल को भैंस के चितेरे की संज्ञा दी गई है, गोवर्धन बाबा को भीलों के चितेरे की संज्ञा दी गई है, परमानंद चोयल को भैंस के और जगमोहन माताड़िया हैं उन्हें स्वान के चितेरे के रूप में जाना जाता है। एंड इसके अलावा हमने नीट के चित्र के रूप में सौभाग्यमल गहलोत का नाम देखा था और भूर सिंह शेखावत का नाम हमने गाँव के चितेरे के रूप में देखा था। इसके अलावा हमने अदर जो महत्वपूर्ण नाम देखे थे आपके, सुरजीत कुमारी चोयल का नाम हमने एक कवर किया था, सुरजीत कुमारी चोयल, ये इंडिया की फर्स्ट वुमन पेंटर थी। इसके अलावा रवि वर्मा का नाम हमने देखा था, रवि वर्मा है जिन्हें भारतीय चित्रकला के पितामह की संज्ञा दी जाती है। वही राजस्थान में चित्रकला के आधुनिक चित्रकला के जनक के रूप में जिन्हें जाना जाता है वो है कुंदन लाल मिस्त्री। कुंदन लाल मिस्त्री, तो ये है कुंदन लाल मिस्त्री आधुनिक चित्रकला के जनक। भारतीय चित्रकला के जनक है वो है Ravi Varma. One liner fact आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। सुरजीत कुमार चोयल है वो फर्स्ट वुमन थी, चित्रकार थी। एंड इसके अलावा वन लाइनर फैक्ट में आपके एक ज्योति स्वरूप कछुआ का नाम भी आप देखते हो, ज्योति स्वरूप कछुआ। ज्योति है, इनका योगदान था जंगल से रिलेटेड पेंटिंग बनाने में, तो जंगल से रिलेटेड उन्होंने पेंटिंग है वो बनाई थी, इसलिए इनको जाना जाता है। वहीं देवकी नंदन शर्मा है, देवकी नंदन शर्मा है, इन्होंने प्रगति चित्रण किया था। इनकी जो आपको देख, इनको जो संज्ञा दी गई है master of nature and living art की, तो उसमें इन्हें प्रगति चित्रण के लिए जाना जाता है। तो देवकी नंदन शर्मा है वो प्रगति चित्रण के लिए ख्याति प्राप्त पेंटर है। ज्योति स्वरूप कछुआ है वो आपके जंगलों के चित्रण के लिए इन्हें प्रसिद्धि प्राप्त है। और अदर व्यक्ति है उनमें हमने राम गोपाल विजयवर्गीय का नाम भी देखा था। राम गोपाल विजयवर्गीय हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके नाम है वो देखने मिलता है पेंटिंग में।
इनका जन्म हुआ था सवाई माधोपुर में। सवाई माधोपुर में इनका जन्म हुआ था। कालांतर में इन्होंने जयपुर की जो स्कूल ऑफ आर्ट्स है वहाँ से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। एंड इनके जीवन पर जो इनके गुरु थे शैलेंद्र नाथ डे, इनका प्रभाव आपको देखने मिलता है। इन्होंने एक बुक की रचना भी की थी, अभिसार निशा। इन्हें पेंटिंग में इनका महत्वपूर्ण योगदान देखें तो पेंटिंग में इन्हें एकल चित्र प्रदर्शनी लगाने में इनका महत्वपूर्ण योगदान है वो आपको देखने मिलता है। तो एकल चित्र प्रदर्शनी लगाने में जिनका महत्वपूर्ण योगदान आपको देखने मिलेगा वो है राम गोपाल विजयवर्गीय। इसके अलावा हमने सेल चित्र भी देखे थे राजस्थान की पेंटिंग में। तो राजस्थान की पेंटिंग में जो आपको सेल चित्र हमने कवर किए थे उसमें एक फेमस लोकेशन हमने कवर की थी बैराठ की। इसके अलावा हमने कवर की थी दर भरतपुर की। एंड एक लोकेशन हमने देखी थी आलनिया कोटा की। आलनिया कोटा, आलनिया कोटा है वहाँ से श्रीधर वाकणकर नामक जो व्यक्ति थे उन्हें शैल चित्र प्राप्त हुए थे। बैराठ है, बैराठ से वी ए टोलमी नामक व्यक्ति थे उन्हें चित्र प्राप्त हुए थे। और दर भरतपुर से डॉक्टर जगन्नाथपुरी हैं उन्हें पशु पक्षी रिगार्डिंग शैल चित्र है वो प्राप्त हुई। तो चित्र है वो आपको या तो चित्रित ग्रंथ के रूप में मिलते हैं या फिर शैल चित्र के रूप में मिलते हैं। तो जो शैल चित्र हैं ये तीन मेजर फेमस लोकेशन है, बैराठ, दर और आलनिया। यहाँ से आपको शैल चित्र है वो देखने मिलते हैं। इसके अलावा हमने राजस्थान की भौगोलिक और सांस्कृतिक डिवीजन के अकॉर्डिंग चार स्कूल देखी थी। पेंटिंग के रिगार्डिंग हमने राजस्थान में चार स्कूल की बात की थी। इसमें से हमने एक स्कूल देखी थी आपकी मेवाड़ स्कूल, सेकंड हमने देखी थी मारवाड़ स्कूल, थर्ड हमने कवर की थी आपके ढूंढाड़ स्कूल एंड फोर्थ हमने कवर की थी हाड़ौती स्कूल। हाड़ौती स्कूल में आपको दो ही उपशैली देखने मिलती है, कोटा और बूंदी की। हाड़ौती स्कूल है, इसमें दो उपशैलियाँ देखने को मिलेगी पेंटिंग की, बूंदी और कोटा। ढूंढाड़ स्कूल है, ढूंढाड़ स्कूल में आपको आमेर उपशैली देखने मिलती है। आमेर जयपुर वाली जो उपशैली है वो इसी में ढूंढाड़ में देखने को मिलेगी। अलवर इसी में आती है आपके, अलवर, आमेर, इसी के अंतर्गत आपके अजमेर आ जाएगी। अजमेर जो शैली है तो आमेर, जयपुर और अलवर, सॉरी अजमेर इसके अंतर्गत नहीं है, अजमेर आती है आपके मारवाड़ में। आ आमेर और इसमें आती है अलवर एंड शेखावाटी और उनियारा। तो ढूंढाड़ जो स्कूल है उसमें इंक्लूड होती है आपकी आमेर, जयपुर, अलवर, शेखावाटी और उनियारा जो स्कूल है उपशैलियाँ हैं वो इसमें आती है। मारवाड़ में आती है आपके अजमेर, किशनगढ़, नागौर, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर। तो जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर, नागौर वाली लोकेशन है वो आपके मारवाड़ स्कूल में आती है। मेवाड़ में आपको देखने को मिलेगी चावंड, उदयपुर वाली स्कूल, उपशैली देवगढ़ और प्रतापगढ़ की उपशैली है वो इसमें देखने मिलती है।
तो ये टर्म है, वो हमने प्रीवियस वीडियो लेक्चर है, उसमें कवर की थी चार स्कूल। इसमें हमने देखी थी हाडू, हाड़ौती स्कूल हाड़ौती स्कूल के पार्ट देखे थे आपके कोटा बूंदी। मेवाड़ स्कूल मेवाड़ स्कूल में चावंड उदयपुर, जहाँ से चावंड में प्रताप के टाइम पर आपके जो मेवाड़ में स्वतंत्र चित्रकला की है, उसकी स्टार्टिंग देखने को मिलेगी। देवगढ़ है, देवगढ़ में आपको द्वारिकादास चुंडावत हैं, उनके टाइम पीरियड में आपको पेंटिंग है, वो देखने मिलती है। वहीं नाथ द्वारा नाथ द्वारा में आपको राज सिंह जो शासक हुए थे, उनके समय आपको पेंटिंग है, वो देखने मिलती है। तो मेवाड़ स्कूल है, उसमें चावंड उदयपुर, देवगढ़ और नाथद्वारा वाली उपशैलियाँ हैं, वो इंक्लूड आती हैं। वहीं मारवाड़ मारवाड़ में आपके बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, अजमेर, किशनगढ़ और नागौर वाली जो उपशैलियाँ हैं पेंटिंग की, वो इंक्लूड होती हैं। एंड लास्ट हमने देखी थी ढूंढाड़ उपशैली, ढूंढाड़ में आपके आमेर, जयपुर, अलवर, शेखावाटी और उनियारा इंक्लूड है। इसके अलावा हमने बात की थी मेवाड़ पेंटिंग के संदर्भ में जानकारी। मेवाड़ की जब हमने रीड किया था तो हमने इसमें हमारे जो पढ़ने का तरीका था वो हमने पहले जो मेजर शासक हुए थे मेवाड़ हिस्ट्री में, उनके संदर्भ में थोड़ी सी जानकारी कवर करने की कोशिश की थी, जिससे आपके हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट है वो एकदम माइंड में इसका क्लियर हो जाए, दोनों आप है ना कनेक्ट करके अच्छे से रीड कर सकते हैं। तो कनेक्शन जब हम भी हाँ किसी भी सब्जेक्ट को कवर करते हैं तो हमारे लिए उसको कनेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है कि आप उस सब्जेक्ट के संदर्भ में सभी जानकारी है और उस टॉपिक के रिगार्डिंग सभी जानकारी वो अच्छे से कवर कर सकते हैं और आपको याद करने में भी ईजी होता है। तो उसी अकॉर्डिंग हम फर्स्ट देख लेते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। इसमें मेवाड़ की हिस्ट्री जब हमने बात की थी तो हमने देखा था कि मेवाड़ जिसके प्राचीन नाम आपको मेदपाट, प्रागवाट और शिवी जनपद देखने मिलते हैं। इसमें जो शासक हुए थे उनके थोड़ी सी हम जानकारी देखी थी, हमने कवर की थी। गुहिल को देखा था, गुहिल जिन्हें संस्थापक के रूप में जाना जाता है। इसके बाद में बप्पा रावल आते हैं, जिन्हें एकलिंग मंदिर के निर्माण के लिए इन्हें विशेष रूप से जाना जाता है और नागदा को उन्होंने कैपिटल है वो बनाई थी। इसके बाद में अलहट को देखा था, अलहट का प्रशासनिक योगदान था नौकरशाही की स्थापना और वराह मंदिर की स्थापना में। जैतर सिंह का नाम हमने कवर किया था। जैतर सिंह है वो भूथाला युद्ध के लिए जाने जाते हैं। बारह में उन्होंने इल्तुतमिश के साथ भूथाला का युद्ध किया था और इल्तुतमिश की सेना ने नागदा को लूट लिया था, इसलिए जैतर सिंह और जो वहाँ की जनता है उन्होंने कालांतर में चित्तौड़ को राजधानी बनाई थी और चित्तौड़ राजधानी है वो मेवाड़ में जैतर सिंह के टाइम पीरियड में ही बनी थी। फिर देखने को मिलता है तेज सिंह का टाइम पीरियड। तेज सिंह है, इन्हीं के टाइम पीरियड आपको जो डायग्राम देखने, पेंटिंग देखने मिलती है, श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, इसकी रचना इसी के टाइम पर ही, टाइम पीरियड में हुई थी। कमल चंद्र नामक जो चित्रकार है उनके द्वारा इस श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है जो मेवाड़ का प्राचीन चित्रित ग्रंथ है, इसकी रचना हुई थी।
तेज सिंह के बाद में आप देखते हो टाइम पीरियड समर सिंह का। समर सिंह के जीवन में आप महत्वपूर्ण योगदान नहीं देखते, इनके आप पुत्रों के संबंध में जानकारी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। समर सिंह के संदर्भ में तो एक जानकारी ये है कि उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी हैं, उन्होंने उन्हीं अलाउद्दीन खिलजी को चित्तौड़ होकर गुजरात जाने का रास्ता है वो नहीं दिया था, इसलिए कालांतर में आप समर सिंह के पुत्र रतन सिंह के साथ जो अलाउद्दीन खिलजी है उसका विवाह देखोगे। तेरह सौ तीन का जो पच्चीस अगस्त तेरह सौ तीन का चित्तौड़ का पहला साका है वो आपको देखने मिलेगा। और इसी समर सिंह का एक पुत्र था कुंभकर्ण, जो नेपाल चला गया था और वहाँ पर गुहिल शाखा की डायनेस्टी है उसकी स्थापना की थी। इसके बाद में आप शासक देखते हो हमीर, जिन्होंने वापस चित्तौड़ पर कब्जा किया था। सिंगोली युद्ध में मोहम्मद बिन तुगलक को हराने में उनका योगदान आप देखते हो। लाखा या लक्ष्य के जब जीवन देखते हो तो उनका योगदान आप विशेष रूप से आपको उनके जीवन में पिछोला झील का फॉर्मेशन आपको देखने मिलेगा, नटनी की चबूतरी का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा और जावर में चांदी की माइंस प्राप्त करने चांदी की माइंस है वो मिल गई थी। एंड इन्हीं के जीवन में वो चुंडा वाला योगदान है वो आपको देखने मिलेगा कि चुंडा ने भीष्म प्रतिज्ञा की थी और उन्हें कुछ ठिकाने हैं वो दिए गए थे। सोलह जो मेजर ठिकाने थे उनमें से चार जो ठिकाने हैं वो चुंडा को दिए गए थे। लाखा के बाद में आपको देखने मिलता है जो टाइम पीरियड है वो मोकल का देखने मिलता है। मोकल है, इनके टाइम पीरियड की आपको कुछ पेंटिंग देखने को मिलेगी। जो सुपार्श्वनाथ चरितम वाली पेंटिंग है वो मोकल के टाइम पीरियड में बनी थी। हीरानंद नामक जो चित्रकार है उसके द्वारा बनाई गई थी। तो मोकल के टाइम पीरियड में आपको पेंटिंग देखने मिलती है सुपार्श्वनाथ चरितम। और मोकल के अदर जो योगदान आप देखोगे तो इन्होंने एकलिंग जो मंदिर था जिसका निर्माण बापा रावल ने करवाया था, इस एकलिंग मंदिर के परकोटे का फॉर्मेशन करवाया था। साथ ही इन्होंने समिदेश्वर मंदिर है इसके फॉर्मेशन भी इन्होंने करवाया था। तो मोकल का योगदान है वो आप यही देखने को मिलता है। इसके बाद में मोकल के बाद में कुंभा आता है। कुंभा का जीवन है वो युद्ध वगैरह में है, इसी में बीत जाता है। और कुंभा है, इन्होंने स्थापत्य कला, पेंटिंग है, इनमें भी महत्वपूर्ण योगदान आपको देखने को मिलेगा। कुंभा के संदर्भ में जब भी हम जानकारी कवर करते हैं तो आपको देखने को मिलता है कि 1453 की आवल बावल की फेमस संधि है वो कुंभा के टाइम पीरियड की है। आपको इनके जीवन में चौदह सौ सैंतीस का सारंगपुर युद्ध है वो देखने को मिलता है, जिसमें इन्होंने सारंगपुर युद्ध है में मालवा के मोहम्मद खिलजी है उसको हराया था और कालांतर में उसी की याद में विजय स्तंभ जो फोर्ट विजय स्तंभ है उसका फॉर्मेशन है वो इनके द्वारा करवाया गया था। एंड उसके अलावा इन्होंने नागौर उत्तराधिकार संघर्ष है जिसमें शम्स खां और मुजाहिद खां है, सॉरी शम्स खां और फिरोज खां, उनके मध्य जो उत्तराधिकार संघर्ष चल रहा था तो उस संघर्ष को भी सॉल्व करने में कुंभा की जो भूमिका है वो महत्वपूर्ण देखने मिलती है। तो कुंभा के जीवन में राजनीतिक, स्थापत्य और इसके अलावा आपको साहित्य की योगदान है वो देखने मिलता है। कुंभा है, इनको मेवाड़ में चित्र शैली के जनक के रूप में भी जाना जाता है। तो मेवाड़ में चित्रकला के जनक है वो कौन है? महाराणा कुंभा है। कुंभा के बाद में हम शासक देखते हैं रायमल।
रायमल के संदर्भ में जब भी हम जानकारी कवर करते हैं तो इन्हें घोसुंडी बावड़ी के फॉर्मेशन के लिए याद किया जाता है। साथ ही वर्तमान जो एकलिंग मंदिर का स्वरूप है, वो हमें इन्हीं के टाइम पीरियड का देखने को मिलता है। रामास्वामी विष्णु मंदिर इनके टाइम पीरियड का देखने को मिलता है। तो पेंटिंग में इनका योगदान नहीं देखते हम, स्थापत्य कला में इनका योगदान है वो मेजर रूप से देखते हैं। रायमल के बाद में सांगा को याद किया था। सांगा का टाइम पीरियड आपको हिस्ट्री में विशेष रूप से इनके राजनीतिक योगदान के लिए याद किया जाता है। बयाना और खानवा जैसे इन युद्ध है, वो इनके टाइम पीरियड में हुए थे। बयाना और खानवा के युद्ध है, वो इन्हीं के टाइम पीरियड में आपको देखने मिलेंगे। सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को बयाना का युद्ध हुआ था और पंद्रह सौ सत्ताईस में सत्रह मार्च को खानवा का युद्ध हुआ था। सांगा के बाद में आपको विक्रमादित्य विक्रमादित्य जिनके टाइम पर चित्तौड़ का सेकंड शाखा होता है पंद्रह सौ पैंतीस में बहादुर शाह सेकंड जब अटैक करता है तब चित्तौड़ का सेकंड शाखा देखने को मिलता है। विक्रमादित्य के बाद में आप बनवीर, उदय सिंह इनका नाम देखते हो। उदय सिंह है, इनका टाइम पीरियड आपके लिए पेंटिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उदय सिंह के टाइम पीरियड की आपको एक पेंटिंग मिलती है, परिजात आवरण, नाना राम या फिर नानक ना, राम नामक एक चित्रकार है, उनके द्वारा बनाई गई थी। तो हमने जो मेवाड़ की प्राचीन चित्रित ग्रंथ देखते हैं, सुपार्श्वनाथ चरितम, श्रावक प्रतिक्रमण, सूत्र चूर्णी और परिजात आवरण, इनके संदर्भ में हमने अभी जानकारी कवर की है। कमल चंद्र द्वारा निर्मित श्रावण प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है, ये तेज सिंह के शासनकाल की है। वही हीरानंद द्वारा निर्मित जो सुपार्श्वनाथ चरितम है, ये मोकल के टाइम पीरियड की है और उदय सिंह के टाइम पीरियड की आपको नानक राम या नाना राम द्वारा निर्मित परिजात आवरण के चित्रण है, वो देखने को मिलता है। इसके अलावा उदय सिंह के संदर्भ में जानकारी देखें तो उदय सिंह है, इन्होंने उदयपुर की स्थापना की थी 1559 में। उदयपुर की स्थापना की थी और उदय सिंह के टाइम पीरियड भी अकबर अटैक करता है तो चित्तौड़ का तीसरा शाखा आपको देखने को मिलेगा 1568 के अराउंडिंग। चित्तौड़ का तीसरा शाखा फूल कंवर और जयमल पत्ता के नेतृत्व में आपको देखने मिलता है। इसके अलावा हमने प्रताप देखा था, महाराणा प्रताप है, वो मेवाड़ की हिस्ट्री में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान देखने मिलता है। इंडी, राजस्थान की पेंटिंग में इनका योगदान देखें तो इनके टाइम पर मेवाड़ की जो चित्रकला है उसका स्वतंत्र डेवलपमेंट आपको इन्हीं के टाइम पीरियड में देखने मिलेगा। तो प्रताप के टाइम पीरियड की राजनीतिक घटना में आप देखोगे हल्दी घाटी युद्ध, दिवेर घटना और इन्हीं के टाइम पर शेरपुर घटना, पंद्रह सौ अस्सी वाली शेरपुर घटना है वो आपको देखने मिलती है। वहीं पेंटिंग के रिगार्डिंग इनका योगदान है वो मेवाड़ में चावंड से चित्रकला की स्टार्टिंग है वो देखने मिलती है, क्योंकि इन्होंने बाद में जब जगन्नाथ कछवाहा ने 1585 में लास्ट अटैक किया था, उसके बाद में कालांतर में इन्होंने चावंड को अपनी कैपिटल बना ली थी और चावंड से ही है वो प्रशासन कार्य है वो स्टार्ट किया था। वहीं से आपको क्या देखने मिल रही है, पेंटिंग देखने मिल रही है। प्रताप और प्रताप के बेटे अमर सिंह, इनके टाइम पीरियड में आप एक को एक महत्वपूर्ण चित्रकार देखने को मिलता है, नासिरुद्दीन।
नासिरुद्दीन। इनके टाइम पीरियड में एक महत्वपूर्ण चित्रकार हुए थे प्रताप और अमर सिंह के टाइम पर नासिरुद्दीन। नासिरुद्दीन ने प्रताप के टाइम पर ढोला मारू का चित्रण किया था, वहीं अमर सिंह के टाइम पर बारहमासा और रागमाला का चित्रण किया था। इनके बाद में आप देखोगे कर्ण सिंह का टाइम पीरियड। कर्ण सिंह और कर्ण सिंह के बाद में आप जगत सिंह देखते हो, करण सिंह और करण सिंह के बाद में आप देखते हो जगत सिंह। कर्ण सिंह ने तो एक मंदिर का निर्माण स्टार्ट किया था, जग मंदिर, और उसको कंप्लीट करने में जो योगदान जाता है वो आता है आपके जगत सिंह का। इसके अलावा कर्ण सिंह ने कर्ण विलास, दिलकुश महल का फॉर्मेशन भी करवाया था। वहीं जगत सिंह है, जगत सिंह का टाइम पीरियड आप पेंटिंग की दृष्टि से देखते हो तो आपको गोल्डन टाइम पीरियड देखने मिलता है। हमने देखा था कि जो मेवाड़ चित्रकला है उसमें जो गोल्डन टाइम पीरियड आपको देखने मिल रहा है वो जगत सिंह का देखने मिल रहा है। इनके टाइम पर तस्वीरों और कारखाना जो डिपार्टमेंट है उसकी स्थापना हुई थी। एंड मनोहर नामक जो महत्वपूर्ण चित्रकार है वो इन्हीं के टाइम पीरियड में आपको देखने मिल रहा है। इसके अलावा जो महत्वपूर्ण शासक हमने देखे थे राज सिंह, ये राज सिंह आपके उसमें आ जाएँगे। नाथ द्वारा पेंटिंग है, नाथ द्वारा जो उपशैली है चित्रकला की, मेवाड़ की उपशैली, उसमें आपको इन राज सिंह का टाइम पीरियड है वो देखने मिलेगा। इन्होंने क्या किया था कि औरंगजेब के उत्तराधिकार संघर्ष में औरंगजेब का साथ दिया। फिर कालांतर में जब औरंगजेब मूर्तियों को तोड़ रहा था तो मूर्ति संरक्षण दिया था इन्होंने, जो हिंदुओं के ऊपर जजिया कर लगाया जा रहा था, गैर हिंदुओं पर लगता था जजिया कर, सॉरी गैर मुस्लिम पर लगता था जजिया कर, तो गैर मुस्लिमों पर लगने वाले जजिया कर का इन्होंने विरोध किया था 1679 में। और इन्होंने बाद में नाथ द्वारा में श्रीनाथ मंदिर का फॉर्मेशन है वो करवाया था। द्वारिकाधीश मंदिर राजसमंद में बनाया था, अम्बा माता मंदिर उदयपुर में बनाया था, और इसके अलावा तालाब वगैरह भी बनाए थे, झील बनाई थी, राजसमंद झील आपको देखने मिलती है इन्हीं के टाइम पीरियड की। जाना सागर तालाब इनका टाइम पीरियड का देखने मिलता है। तो राज सिंह का जो टाइम पीरियड है वो मेवाड़ की हिस्ट्री में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है। राज सिंह के बाद में जो कुछ मेजर शासक हुए थे उनमें आप एक जय सिंह का नाम देखते हो, जय सिंह। राजस्थान की पेंटिंग में इनका महत्वपूर्ण योगदान आपको देखने मिलता है। जय सिंह के टाइम पर मिनीचर पेंटिंग स्टार्ट हो गई थी। हमने कल बात की थी मिनीचर पेंटिंग सूक्ष्म वस्तुओं पर जो चित्रांकन का कार्य होता है, लघु चित्रण का कार्य होता है, उसे कहा जाता है मिनिएचर पेंटिंग। ये जय सिंह के टाइम पीरियड में बनी थी। किशन शर्मा जिन्होंने राय के दाने पर मीरा का चित्रण किया था, वहीं हीरालाल सोनी है, उन्होंने चावल के दाने पर चित्रण का कार्य है वो किया था। तो कुछ मेजर इसमें आपको चित्रकार भी देखने मिलेंगे मिनिएचर पेंटिंग में। इसके अलावा हमने, हमें जो मेवाड़ में शासक देखे थे उनमें अमर सिंह सेकंड का नाम आपको देखने मिलेगा।
अमर सिंह सेकंड। अमर सिंह सेकंड है, उन्हें देबारी समझौते के लिए याद किया जाता है। अमर सिंह के बाद में आपको संग्राम सिंह का नाम हम देखते हैं। ये संग्राम सिंह है, इनके टाइम पीरियड पे आपको मेवाड़ जो चित्रकला है, उसमें अलग अलग विषय से रिगार्डिंग चित्र है वो देखने मिलते हैं। जिसमें एग्जाम्पल के रूप में देखें, कलीला व दमना एंड मुल्ला दो प्याजा। तो कलीला व दमना के रिगार्डिंग आपसे एग्जाम में क्वेश्चन है, वो भी पूछा गया है प्रीवियस एग्जाम में। एंड अदर जो शासक में आप जगत सिंह सेकंड देखते हो तो उन्हें हुड्डा सम्मेलन के लिए याद किया जाता है। भीम सिंह है वो किंगोली युद्ध के लिए याद किए जाते हैं और एटीन एटी में भीम सिंह ने बाद में कालांतर में अंग्रेज़ों के साथ संधि कर ली थी। तो अंग्रेज़ों के साथ संधि के बाद में जो भी राजनीतिक, जो भी लड़ाई वगैरह का टाइम पीरियड है वो समाप्त हो जाता है। एंड यहीं पर आपकी जो मेवाड़ वाली हिस्ट्री है वो कंप्लीट हो जाती है। तो इसको हमने पेंटिंग से इसको कनेक्ट करके देखा था। वापस रिवाइज करें तो मेवाड़ के सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ में हमने देखा था कमल चंद्र द्वारा निर्मित श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, हीरानंद द्वारा निर्मित सुपार्श्वनाथ चरितम, नाना राम या नानक राम द्वारा निर्मित परिजात आवरण। इसके अलावा हमने देखी थी मेवाड़ शैली है, उस पर आपको लाल पीले रंगों की प्रधानता देखने मिलेगी, अजंता शैली का प्रभाव है वो देखने मिलेगा। एंड जो जनक के रूप में जाना जाता है उन्हें शासकों में योगदान देखें तो महाराणा कुंभा है, उन्हें जनक के रूप में जाना जाता है। प्रताप और अमर सिंह के टाइम है, प्रताप और अमर सिंह इनके टाइम पर आपको महत्वपूर्ण चित्रकार देखने मिलेगा। नासिरुद्दीन नासिरुद्दीन है, इन्होंने ढोला मारू का चित्रण किया था 1592 में, यानी कि प्रताप के टाइम पीरियड में, जो वर्तमान में दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा गया है। एंड 1605 में रागमाला का चित्रण किया था अमर सिंह के टाइम पर, रागमाला का चित्रण कर रहे हैं। इसके बाद में आपको महत्वपूर्ण योगदान देखने मिलेगा जगत सिंह का टाइम पीरियड, गोल्डन एरा इनका माना जाता है टाइम पीरियड। इन्होंने पेंटिंग के रिगार्डिंग एक डिपार्टमेंट बना दिया था, अलग से डिपार्टमेंट, तस्वीरों कारखानों। एंड महत्वपूर्ण जो चित्रकार है मनोहर, जिन्होंने रामायण के चित्र बनाए थे, तो महत्वपूर्ण चित्रकार आपको मनोहर देखने मिलता है। इसके अलावा एक साहिबदीन नामक चित्रकार भी हुए थे इनके टाइम पीरियड में, साहिबदीन। फिर जय सिंह का टाइम पीरियड आता है, जय सिंह लघु चित्र के लिए जाने जाते हैं। संग्राम सिंह के टाइम पर अलग अलग सब्जेक्ट के चित्र बनने लगे थे। एंड महत्वपूर्ण चित्रकारों में आपको नाम देखने मिलेगा नासिरुद्दीन, साहिबदीन, मनोहर, नाना राम, कृपा राम, गंगाराम और नूरुद्दीन। तो यहाँ तक कि जो कल की वीडियो लेक्चर है वो रही थी हमारी, आज हम उससे आगे का पार्ट है वो कवर कर रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम तो पी वाई क्यू देख लेते हैं, जो मेवाड़ चित्र शैली से आपसे किस प्रकार से क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं, वो उसको ही कंप्लीट कर लेते हैं। देन हम देवगढ़ और नाथद्वारा चित्र शैली कवर करेंगे।
मेवाड़ शैली से जो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनमें फर्स्ट क्वेश्चन आपको देखने मिलेगा, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नासिरुद्दीन या फिर इन्हीं का नाम आपको देखने मिलता है नासरदी। नासरदी ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया था? तो अभी हमने देखा था नासिरुद्दीन है, उन्होंने रागमाला का चित्रण किया था 1605 में किया था। तो नासिरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किनके टाइम पर किया था? अमर सिंह फर्स्ट के टाइम पर। प्रताप के टाइम पर और अमर सिंह फर्स्ट दोनों के टाइम पीरियड में यह चित्रकार था आपके नासिरुद्दीन। प्रताप के टाइम पर तो इन्होंने पंद्रह सौ बानवे में ढोला मारू का चित्रण किया था, वहीं अमर सिंह फर्स्ट के टाइम पर इन्होंने 1605 में रागमाला का चित्रण है वो किया था। तो आपको पेंटिंग रिगार्डिंग और शासक रिगार्डिंग जानकारी है वो भी इसमें याद रखनी होगी। चावंड शैली के चितेरे नासिरुद्दीन थे और इन्होंने महाराणा जो अमर सिंह है इनके टाइम पर इनको संरक्षण प्राप्त हुआ था और रागमाला का चित्रण किया था। सेकंड आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, वो पूछा गया है सुपार्श्वनाथ चरितम के रिगार्डिंग। सुपार्श्वनाथ चरितम क्या है? क्या ये एक चित्रित ग्रंथ है, क्या कोई शिलालेख है, रथ है या फिर हथियार है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा चित्रित ग्रंथ। सुपार्श्वनाथ चरितम जो मोकल के टाइम पर जिसकी रचना हुई थी हीरानंद द्वारा, हीरानंद जो पेंटर था उसने देवकुल पाठक के निर्देशन में इस पेंटिंग की रचना की थी 1423 में। तो ये क्या है, एक आपके चित्र देखने मिलता है। इसके अलावा नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, मेवाड़ में रागमाला, रसिक प्रिया, गीत गोविंद जैसे विषय के लघु चित्र शैली है, ये किस शासक के काल पर चरम सीमा पर पहुंच गई थी? यानी कि गोल्डन एरा है वो आपको किस शासक के टाइम पीरियड में मेवाड़ शैली में देखने को मिलता है? तो हमने देखा था मेवाड़ शैली का जो गोल्डन टाइम पीरियड है वो आपको देखने को मिलता है जगत सिंह, महाराणा जगत सिंह, जिनका टाइम पीरियड है 1628 से सोलह सौ बावन। सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ बावन जो महाराणा जगत सिंह का टाइम पीरियड है, यहाँ पर मेवाड़ चित्रकला है इसका गोल्डन टाइम पीरियड था। रागमाला, रसिक प्रिया, गीत गोविंद जैसे जो लघु चित्र है ये इस टाइम पर अपने चरम पर थे। इन्होंने तस्वीरों कारखानों या फिर चितेरों ऑफरी नामक डिपार्टमेंट है इसकी स्थापना है वो भी की थी। तो ये आपसे एग्जाम में है क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं। आज जो हम कवर करेंगे नाथद्वारा शैली, उसके रिगार्डिंग एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। नाथद्वारा शैली के पेंटिंग है वो सामान्यतः कहा जाता है, किस प्रकार की पेंटिंग है वो आपको इसमें देखने को मिलेगी। तो पिछवाई चित्रण है वो नाथद्वारा शैली है उसमें आपको देखने को मिलता है। नाथद्वारा शैली है ये कृष्ण चरित्र पर आधारित है, केले के चित्र की प्रधानता है, गायों के चित्रण इसमें किया गया है, प्रगति का मनोरम दृश्य है वो इनके चित्रों में आपको देखने मिलता है। तो नाथद्वारा पेंटिंग है ये पिछवाई चित्रण के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, पिछवाई कलाकृति से बने चित्र किस में उद्धृत किए गए हैं? तो पिछवाई वाले श्री कृष्ण से रिगार्डिंग है एंड जो नाथ द्वारा वाली जो चित्रकला है इसमें आपके मेंशन किए गए हैं।
ये क्वेश्चन है, वो आपको मेवाड़ शैली से रिगार्डिंग पूछे गए हैं और एक क्वेश्चन और पूछा गया है मेवाड़ शैली के रिगार्डिंग कि प्रसिद्ध जो चित्र है आपके गीत गोविंद, प्रसिद्ध जो गीत गोविंद का चित्र है वो किस शैली में निर्मित है? तो ये मेवाड़ शैली में निर्मित ग्रंथ है गीत गोविंद। जब आप जैसलमेर शैली देखोगे तो वहाँ पर आपको प्रसिद्ध चित्र देखने मिलेगा मूमल। गीत गोविंद है वो मेवाड़ शैली का है। किशनगढ़ शैली में है आपके बणी ठणी, मेवाड़ शैली में आपको गीत गोविंद देखने मिलेगा, रागमाला का चित्रण देखने मिलेगा। तो रागमाला, गीत गोविंद वाले जो चित्रण है वो मेवाड़ शैली की विशेषता है। एंड बणी ठणी है वो किशनगढ़ शैली है, उसकी विशेषता आपको देखने मिलती है। नाउ हम उससे आगे का पार्ट आज हम कवर कर रहे हैं। फर्स्ट हमारी रहेगी देवगढ़ चित्रशैली। देवगढ़ उपशैली है, पेंटिंग की मेवाड़ की उपशैली है, मेवाड़ स्कूल की उपशैली देवगढ़ शैली। इस पर पेंटिंग हम देख रहे हैं। यहाँ पर पेंटिंग है, उसका डेवलपमेंट है वो आपको द्वारिकाधीश चुंडावत के टाइम पीरियड में देखने मिलेगा। सोलह सौ अस्सी के अराउंडिंग जो द्वारिकाधीश चुंडावत है इनके टाइम पीरियड में जो मेवाड़ उपशैली है इसमें आपको पेंटिंग का स्वतंत्र डेवलपमेंट है वो देखने मिल रहा है। महत्वपूर्ण जो व्यक्ति रहे थे श्रीधर वाक, श्रीधर अंधारे। श्रीधर अंधारे ने इस देवगढ़ शैली है इसको प्रकाश में लाने का कार्य है वो किया था। तो मैं मैं सॉरी देवाड़, देवगढ़ देवगढ़ उपशैली, देवगढ़ है ये मेवाड़ जो स्कूल है उसी की एक उपशैली है देवगढ़ उपशैली, देवगढ़ पेंटिंग स्कूल। इसमें जो महत्वपूर्ण डेवलपमेंट आपको देखने को मिल रहा है वो शासक के टाइम पर है द्वारिकाधीश चुंडावत जो सामंत हुआ करते थे उनके टाइम पर आपको इसमें डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। श्रीधर अंधारे नामक एक व्यक्ति थे, उन्होंने इस शैली को प्रकाश में लाने का कार्य है वो किया था। यहाँ पर आपको कुछ भित्ति चित्र देखने मिलते हैं और येलो रंग की प्रधानता इन इनके चित्रों में आपको देखने मिलेगी। तो भित्ति चित्रों में आपको मोती महल के एग्जाम्पल आप इसमें लिख सकते हो, अजारा की ओवरी के एग्जाम्पल आप इसमें मेंशन कर सकते हो। तो अजारा की ओवरी, मोती महल जैसे भित्ति चित्र है वो आपको देवगढ़ उपशैली में देखने मिलते हैं। साथ ही येलो कलर की प्रधानता है वो देवगढ़ उपशैली है इसमें देखने मिलती है। ये देवगढ़ उपशैली है ये आपको Mewar school, Marwar school and Dhundhar school, इन तीनों का मिश्रण इसमें देखने मिलता है। मेवाड़, मारवाड़ एंड ढूंढाड़ स्कूल है, इन तीनों का मिश्रण आपको इसमें देखने को मिलेगा। महत्वपूर्ण इसके जो चित्रकार रहे हैं वो रहे हैं कवला, चोखा, बैजनाथ, बगता, हरचंद और नागा या नग्गा। कवला, चोखा, बैजनाथ, बगता, हरचंद, नगा नामक जो चित्रकार हुए हैं ये देवगढ़ पेंटिंग से रिगार्डिंग है। आपसे एग्जाम में विभिन्न एग्जाम्स में ये पूछा हुआ एक क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया है प्रीवियस एग्जाम्स में कि कवला, चोखा, बैजनाथ, नग्गा है, इनका संबंध कौन सी पेंटिंग के रिगार्डिंग है। तो इनका संबंध आपको देखने मिलता है देवगढ़ चित्रकला है, इसके रिगार्डिंग आपको इनके टाइम पीरियड है, सॉरी इनका संबंध है वो देखने मिलता है। देवगढ़ चित्रशैली है, इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि ये तो मेवाड़, मारवाड़ और ढूंढाड़ जो शैली है इनका मिश्रण भी इसमें देखने मिलेगा। साथ ही येलो रंग की प्रधानता देखने मिलेगी और भित्ति चित्रण है वो इसमें देखने मिलता है।
नेक्स्ट आपकी जो पेंटिंग आती है, पेंटिंग की स्कूल आती है, वो आती है नाथद्वारा उपशैली, Nathdwara painting school. Nathdwara painting school की जब भी हम बात करते हैं तो हम महाराजा राज सिंह का टाइम पीरियड है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। मेवाड़ के शासक राज सिंह इनके टाइम पीरियड में जो नाथद्वारा स्कूल है या फिर नाथद्वारा शैली है, इसकी आपको चित्रकला का स्वतंत्र डेवलपमेंट इसके टाइम पीरियड में देखने को मिलेगा। इनके टाइम पीरियड में आपको हमने देखा था कि जब औरंगजेब मूर्तियाँ तोड़ रहा था तो उन्होंने नाथद्वारा में श्रीनाथ जी का मंदिर का फॉर्मेशन करवाया था। कांकरौली है, वहाँ पर इन्होंने फॉर्मेशन मंदिर वगैरह का फॉर्मेशन करवा रहे हैं। द्वारिकाधीश मंदिर का फॉर्मेशन करवा रहे हैं, अम्बा माता का मंदिर बना रहे हैं। तो इनका योगदान है वो आपको लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। फिर इसमें ये महत्वपूर्ण, इस शैली की महत्वपूर्ण विशेषता रही थी पिछवाई चित्रण। इसके रिगार्डिंग आपसे एग्जाम में क्वेश्चन है वो भी पूछा गया है। अभी हमने देखा था पिछवाई चित्रण के लिए कौन सी शैली है, तो वो है नाथद्वारा शैली। वल्लभ संप्रदाय के प्रभाव रहता है, तो वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव है अतः श्री कृष्ण के चित्र है वो आपको इसमें देखने मिलेंगे। कृष्ण की लीलाओं के चित्र आपको इसमें देखने मिलेंगे। हरा और पीले रंग की प्रधानता इसमें देखने मिलती है। गायों के चित्रण इसमें किया गया है, साथ ही देवताओं के चित्रण का कार्य है वो भी इसमें किया गया है। तो नाथद्वारा पेंटिंग है, इसकी महत्वपूर्ण विशेषता आपको वल्लभ संप्रदाय के प्रभाव और पिछवाई चित्रण है वो देखने मिलता है। महत्वपूर्ण चित्र है इसमें, चित्रकार आप इसमें देखोगे तो महिला चित्रकार जिनसे रिगार्डिंग आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो है कमला और इलायची के रिगार्डिंग। कमला और इलायची ये क्या है, महिला चित्रकार हैं। एंड रामचंद्र, रामलिंग, घासीराम, उदयराम, नारायण चतुर्भुज, तुलसीदास है, ये पुरुष चित्रकार है। इसके रिगार्डिंग आपसे एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है कि रामलिंग का संबंध कौन सी पेंटिंग से रिगार्डिंग है, रामलिंग तुलसीदास है, चंपालाल है, ये कौन सी पेंटिंग के रिगार्डिंग पेंटर हुए हैं, तो ये है नाथद्वारा पेंटिंग के रिगार्डिंग। ऐसे वैसे मत सोचना कि आपको नाम याद नहीं हो सकते, हौसला बना के रखो, नाम अच्छे से याद हो जाएंगे, नाम अच्छे से सुने हुए हैं। एंड जो नाथद्वारा वाली जो पेंटिंग है इसमें तो नाम आपको इस प्रकार से देखने मिलते हैं, किसी गॉड के नाम पर, भगवान के नाम पर आप इनका नाम है वो देख सकते हैं। रामचंद्र हो या फिर रामलिंग हो, घासी राम है, उदय राम, इन चार में तो आपको राम का नाम है वो कॉमन नाम देखने मिलता है, रामचंद्र, रामलिंग, काशी राम, उदय राम। वही भगवान के नाम पर ये देखने मिलता है। कॉमन में सिमिलरिटी आपको देखने मिलती है, नारायण, चतुर्भुज, तुलसीदास। तो इस प्रकार से ये नाम है वो एक आपको सेम सिमिलरिटी इनमें देखने मिलती है। महिला चित्रकार इसमें हुई है कमला और इलायची। कोई हार्ड इसमें नाम देखने नहीं मिलते। जब आप बीकानेर शैली देखते हो तो बीकानेर वाली जो चित्रकला है उसमें आपको जो नेम देखने मिलती है वो मुस्लिम नेम देखने मिलते हैं। मुस्लिम चित्रकार हुए थे और उन्होंने हिंदू देवी देवताओं के चित्रण का कार्य है वो किया था।
उन जो नाथद्वारा वाली थी उसमें तो आपको भगवान के नाम के अकॉर्डिंग ही देखने मिल रहे हैं। और देवगढ़, देवगढ़ में कौन से चोखा, बगता, इस प्रकार से कवला, चोखा, बैजनाथ, बगता, हरचंद नगर है, ये इसमें देवगढ़ में आपको देखने मिलते हैं। मेवाड़, मेवाड़ में हमने अभी बात की थी नासिरुद्दीन, और इसके अलावा हमने किया था मनोहर, महत्वपूर्ण व्यक्ति है मनोहर, उनका नाम देखा था। कृपाराम, नानाराम, गंगाराम, नूरुद्दीन है, वो भी आपको देखने मिल रहे थे मेवाड़ में। एग्ज़ाम क्लियर करनी है तो ये नाम तो आपको इसमें पेंटिंग वाले टॉपिक है, इसमें करने ही होंगे अच्छे से कवर ऐसे। नेक्स्ट आपको इसमें मेवाड़ जो चित्र शैली है इसमें एक नाम आपको देखने मिलेगा, मोतीचंद, श्रीधर अंधारे और आर के वशिष्ठ। इनका योगदान आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। मेवाड़ चित्रकला पर इन्होंने काफ़ी अधिक कार्य किया था। मेवाड़ चित्रकला पर कार्य करने के लिए इनका जो योगदान आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है। मोतीचंद, श्रीधर अंधारे और आर के वशिष्ठ। श्रीधर अंधारे है, इनका नाम हमने देखा था, देवगढ़ चित्रकला को प्रकाश में लाने का श्रेय जाता है। वहीं मोतीचंद और आर के वशिष्ठ है, इन्होंने भी मेवाड़ शैली है, मेवाड़ स्कूल वाली है, उसमें वर्क किया था। इसके अलावा जो व्यक्तित्व देखने मिलता है डगलस गेरेट और बेसिल गे, इन्होंने जो मेवाड़ शैली है इसका बताया है कि ये चोर पंचासी का शैली के रूप में इसका वर्गीकरण है वो किया है। डगलस गे और बेसिल गे हैं, इन्होंने चोर पंचासी का शैली के रूप में उद्गम बताया है मेवाड़ जो पेंटिंग है इसका। चोर पंचासी का शैली कौन सी होती है? चोर और उसके अकॉर्डिंग जो स्टोरी है उसके अकॉर्डिंग है वो वर्णन है वो देखने मिलता है। कुछ डायग्राम हम इसके रिगार्डिंग देख लेते हैं मेवाड़ पेंटिंग और देवगढ़ के अकॉर्डिंग। ये एक पेंटिंग आपको जो दिख रही है जिसे राजस्थान की मोनालिसा की संज्ञा दी जाती है, ये आपको देखने मिलेगी किशनगढ़ शैली की विशेषता। किशनगढ़ शैली है जिसमें हमने जानकारी प्रीवियस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत कवर की थी। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपके नु, नुकुली ठुड्डी इसमें देखने मिल रही है, तिरछी आंखें और बोहें इसमें देखने मिल रही है, महिला सौंदर्य का वर्गीकरण इसमें किया गया है। साथ ही बेसरी नामक आभूषण इस पेंटिंग में आपको देखने मिल रहा है। तो काफ़ी सुंदर ये पेंटिंग है और इसकी जो तुलना है वो की जाती है, इसलिए इसे राजस्थान की मोनालिसा की संज्ञा है वो दी जाती है। नेक्स्ट आपको देखने मिलती है, ये पेंटिंग आपको देखने मिल रही है, ये पेंटिंग है अजमेर से, अजमेर शैली है उसके रिगार्डिंग पेंटिंग है। जो महारा अजमेर के जो शासक हुए हैं पृथ्वीराज थर्ड, तो पृथ्वीराज थर्ड है उनके संबंध में ये पेंटिंग है वो की गई है। तो अजमेर शैली की ये पेंटिंग है वो आपको देखने मिलती है और इसी अकॉर्डिंग होती थी चोर पंचासी का शैली।
ये है राजस्थान की पेंटिंग का एक एग्जाम्पल आपको इसमें देखने को मिल रहा है। विभिन्न डायग्राम इसमें दिखाए गए हैं, किस प्रकार से युद्ध वगैरह है उनके संदर्भ में बताया गया है। केले के पत्तों का चित्रण है वो राजस्थान की जो चित्रकला है इसमें आपको देखने को मिल रहा है। ये केले के पत्तों का चित्रण है, महिला सुंदरी इसमें देखने को मिलता है। साथ ही युद्ध वगैरह की जो भी डायग्राम है वो भी आपको इसमें देखने को मिलता है। तो ये राजस्थान की चित्रकला है, इसके संबंध में एक चित्रण है वो किया गया है। विभिन्न जो चित्र है वो राजस्थान के पेंटिंग के रिगार्डिंग वो दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय और अदर जो भी म्यूजियम वगैरह है, म्यूजियम वगैरह है उनमें रखे गए हैं। तो इनके संबंध में जानकारी है वो आप गूगल या फिर अदर किसी सोर्स से है कंप्लीट रूप से देख सकते हैं, आपको डायग्राम अच्छे से मिल जाएंगे। इसी के साथ जो मेवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग है वो समाप्त होती है। नेक्स्ट आपके जो पेंटिंग आती है वो हम रीड करेंगे मारवाड़ स्कूल के रिगार्डिंग। मारवाड़ जो भौगोलिक और सांस्कृतिक डिवीजन के अकॉर्डिंग हमने एक स्कूल देखी थी मारवाड़ स्कूल, और उसकी हमने उपशैलियों की बात की थी आपके अजमेर शैली, बीकानेर शैली, जैसलमेर शैली, नागौर शैली। तो ये आती है मारवाड़ उपशैली के अंतर्गत। मारवाड़ उपशैली है, इसमें देखें तो इसमें आपको महत्वपूर्ण व्यक्तित्व या फिर शासकों में आप देखोगे मालदेव का नाम, सूर सिंह, जसवंत सिंह, मान सिंह, इनके शासकों का योगदान आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। मालदेव के टाइम पर इस पेंटिंग है, मारवाड़ वाली पेंटिंग है, इसका डेवलपमेंट देखने को मिलता है। महत्वपूर्ण चित्र इसमें इस टाइम पर आपको देखने मिलेंगे। चोखेलाव और उत्तराध्ययन के सूत्र चूर्णी है, उत्तराध्ययन सूत्र, इसके चित्र आपको इसमें देखने मिलते हैं मालदेव के शासन के टाइम पर। वही सूर सिंह का टाइम पीरियड है, इनके टाइम पर आपको रागमाला के चित्रण देखने मिलेगा वीर जी के द्वारा। वीर जी नामक जो पेंटर थे उनके द्वारा 1623 में रागमाला का चित्रण इनके टाइम पीरियड किया गया था। इसके बाद में आप जसवंत सिंह के टाइम पीरियड देखते हो, जिस पर मुगल प्रभाव और वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव इनके टाइम पीरियड में देखते देखने मिलता है। मान सिंह का टाइम पीरियड आपके इसमें मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग है, इसमें गोल्डन एरा है एंड नाथ संप्रदाय का प्रभाव और जो नाथ शिव पुराण चरित्र है वो इसमें देखने मिलता है। तो गोल्डन टाइम पीरियड इसमें देखोगे आप मान सिंह के टाइम पीरियड। वहीं जब हमने मेवाड़ स्कूल में देखी थी तो उसमें हमने गोल्डन टाइम पीरियड किया था जगत सिंह फर्स्ट का। इसके रिगार्डिंग आपसे क्वेश्चन भी पूछा गया था। तस्वीरों और कारखानों डिपार्टमेंट के उन्होंने निर्माण करवाया था। एंड मारवाड़ में आपको देखने मिलता है मानसिंह का टाइम पीरियड है वो गोल्डन एरा था। वहीं लास्ट आप इसमें देखोगे तख्त सिंह का योगदान। तख्त सिंह जो शासक थे उनके टाइम पीरियड पे आपको मेवाड़ सॉरी मारवाड़ स्कूल है, इस पर यूरोपीय प्रभाव है वो देखने मिलता है। इस प्रकार से मारवाड़ स्कूल है, इसमें आपको विशेषता है वो देखने मिलती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम मारवाड़ स्कूल में भी मेवाड़ के अकॉर्डिंग ही महत्वपूर्ण शासक है उनके अकॉर्डिंग कवर करेंगे, जिससे आपको ये टॉपिक है वो हिस्ट्री से कनेक्ट होकर के अच्छे से रिवाइज है वो हो जाए।
बोर वोर बिल्कुल भी नहीं होना। अगर आपको ये बोरिंग लग रहा है चैप्टर तो इसको पॉज करके पानी वानी पी के अच्छे से रीड है वो करना है। तो हम कवर कर रहे हैं मारवाड़। अगर आपका और कोई सजेशन वगैरह हो ना तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दिया करो। वैसे मुझे किसी ने कमेंट में ऐसे या फिर पर्सनली रूप से मैसेज करके किया था मेंशन कि आप अपनी शेखावटी लैंग्वेज है, इसका थोड़ा मेंशन कीजिए वीडियो में तो मेरे से ज़्यादा नहीं होता, जितना होता है मैं उसको कवर करने की या कोशिश तो करती हूँ। हम देख रहे हैं Marwar school of painting. Marwar school of painting है, इसमें आप फ़र्स्ट आपसे शासक देखते हो, जब हम मारवाड़ की हिस्ट्री देखते हैं तो हमें वहाँ पर शासक देखने मिलते हैं राव सिंहा। राव सिंहा, उनका योगदान आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि राव सिंहा ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने मेवाड़ में, सॉरी मारवाड़ में इसकी स्थापना की थी राठौड़ राजवंश की, और खेड़ को इन्होंने स्थाप, राजधानी बनाई थी। तो मारवाड़ है, उसमें खेड़ को अपनी कैपिटल बनाकर जो राठौड़ शासक है उसकी स्थापना करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे राव सिंहा। राव सिंहा के बाद में आप नाम देखोगे आस्थान। आस्थान का नाम आपको हिस्ट्री में देखने मिलता है। दूहड़, धांधल, इनका नाम भी आपको देखने मिलेगा। पाबूजी, मल्लीनाथ, राव मल्लीनाथ का नाम आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो राव सिंह है, उन्होंने मारवाड़ में खेड़ नामक जो स्थान है उसको अपनी राजधानी बनाई थी और राजपूत शाखा है उसकी स्थापना स्थापना है वो की थी। संस्थापक थे राव सिंह है, वो मारवाड़ में राठौड़ राजवंश के संस्थापक माने जाते हैं। उसके बाद में जो नाम आता है आपके महत्वपूर्ण शासक हुए थे आस्थान। आस्थान के बाद में जो शासक हुए थे तुहड़। तुहड़ का योगदान ये देखने मिलता है कि उन्होंने नागणेची माता का मंदिर है वो बनाया था। इनके बाद में शासक की सीरीज आगे बढ़ती है। धांधल, बाबूजी जो राजस्थान के महत्वपूर्ण लोक देवता हैं वो मारवाड़ के राठौड़ राजवंश से संबंधित है। एंड एक जो महत्वपूर्ण राजस्थान के लोक देवता है राव मल्लीनाथ। राव मल्लीनाथ है, उनका संबंध में मारवाड़ के राठौड़ राजवंश से ही है। इन्होंने तेरह सौ निन्यानवे में हरि कीर्तन का आयोजन करवाया था। इसके बाद में मारवाड़ में आपको महत्वपूर्ण शासक देखने मिलते हैं राव चुंडा। राव चुंडा है जिनकी जो बहन सिस्टर है, इनका विवाह जो राणा लाखा है उनके साथ हुआ था हंसाबाई। एंड इसके बाद में आपको मेवाड़ और मारवाड़ इनमें अवल बावल की संधि भी देखने को मिलती है चौदह सौ तिरपन में, तो वो कालांतर में आपको देखने मिलेगी।
राव चुंडा है, इन्हें मंडोर है, वो दहेज में प्राप्त हुआ था। सॉरी, वो जो संधि वाली है, वो आपके रणमल के टाइम पीरियड में है, राव चुंडा की नहीं है, वो चुंडा आपके मेवाड़ के अलग है, ये अलग है। सॉरी I am sorry मैंने थोड़ा गलत मेंशन कर दिया। राव चुंडा है, इनके टाइम पर तो आपको देखने मिलता है, मंडोर इनको दहेज में मिला था और प्रतिहार, प्रतिहारों से इन, प्रतिहारों की राजकुमारी से इन्होंने शादी की थी तो मंडोर इन्हें दहेज में मिला था। राव चुंडा के बाद में आपको कान्हा का नाम देखने मिलता है और कान्हा के बाद में रणमल का नाम आपको राजपूत में शासन है उसमें देखने मिलता है। इसी राज रणमल है, इन्हीं के टाइम पीरियड की वो घटना है हंसाबाई वाली। हंसा वाले बाई जिनकी शादी मेवाड़ के लाखा से हुई थी और बाद में लाखा के पुत्र मोकल सॉरी चुंडा है, उन्होंने भीष्म प्रतिज्ञा की थी। कालांतर में लाखा और हंसाबाई का पुत्र हुआ था मोकल और उसी के संरक्षक के रूप में कार्य है वो भी रणमल और जो मेवाड़ के चुंडा है उन्होंने किया था कुछ समय तक। तो ये आपको महत्वपूर्ण शासक इसमें देखने मिलते हैं। फिर आपको एक महत्वपूर्ण नाम आपको देखने मिलता है जोधा का। जोधा को आवल बावल की संधि के तहत मंडोर प्राप्त हुआ था चौदह सौ तिरपन में। एंड इन्होंने कालांतर में जो बारह मई के अकॉर्डिंग बारह मई चौदह सौ फिफ्टी नाइन के दिन जोधपुर की स्थापना की थी। जब आप पंद्रह सौ फिफ्टी नाइन की पंद्रह सौ उनचास फिफ्टीन फिफ्टी नाइन की बात करते हो तो उदय सिंह का नाम देखते हो, उदय सिंह ने उदयपुर की स्थापना की थी। वहीं चौदह सौ उनसठ की बात करते हो, बारह मई चौदह सौ उनसठ, तब आप देखते हो कि जोधा ने जोधपुर की स्थापना की है। यही जोधा है, इनके बेटे बीका ने कालांतर में बीकानेर की स्थापना की थी। इन्हीं का योगदान है वो मेहरानगढ़ फोर्ट में आपको देखने मिलेगा। तो जोधा का योगदान है वो आपको आपकी राजनीतिक और प्रशासनिक रूप से देखने मिलता है। स्थापत्य कला में इन्होंने मेहरानगढ़ फोर्ट डेवलपमेंट करवाया था। इसके बाद में आपके जो महत्वपूर्ण शासक आते हैं उसमें राव सातल, सुजा और कुछ छोटे शासक है देखने मिलते हैं। राव सातल, सुजा और गंगा, गांगा जैसे। गांगा की हत्या करके बाद में शासक बना था मालदेव। मालदेव है वो महत्वपूर्ण मारवाड़ में महत्वपूर्ण शासक था। इन्हीं के टाइम पर आप राजस्थान मारवाड़ है, मारवाड़ शैली में जो जोधपुर चित्रकला है उसका स्वतंत्र डेवलपमेंट इनके टाइम पीरियड में देखते हो। ये मालदेव वही है जो जब शासक बने थे तब इनके टाइम पीरियड में इन्हें दो परगने प्राप्त हुए थे, एक तो सोजत एंड एक दूसरा प्राप्त हुआ था जोधपुर। कालांतर में इन्होंने बावन युद्ध और अट्ठावन परगने जीते थे, बावन युद्ध किए थे और अट्ठावन परगने जीते थे। और इन्हीं के टाइम पीरियड में आपको शेरशाह सूरी का अटैक देखने को मिलता है, पंद्रह सौ चौवालीस का गिरी सुमेल का युद्ध है वो देखने मिलता है। तो पाँच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस में इन्होंने गिरी सुमेल के युद्ध यानी कि जैतारण युद्ध में जो शेरशाह सूरी है उसके साथ युद्ध किया था और इसमें इनके महत्वपूर्ण जो व्यक्ति रहे थे इनकी तरफ़ से जेता और कुंपा, वहीं शेरशाह सूरी की तरफ़ से भाग लेने वाले व्यक्ति थे जो राजस्थान के शासक कल्याणमल और वीरमदेव। तो ये आप इसमें मारवाड़ की हिस्ट्री में मालदेव के योगदान है, राजनीतिक योगदान इनको देखने मिलता है, साथ ही पेंटिंग का योगदान है वो भी आप इसमें कवर करेंगे। साथ ही आप इनके स्थापत्य योगदान की देखेंगे तो आपको इसमें जोधपुर फोर्ट की जो चार दीवारी है उनका डेवलपमेंट के लिए इन्हें याद किया जाता है। मेड़ता, रिया, सोजत जैसे फोर्ट है वो भी इन्हीं के, उनके डेवलपमेंट में भी इन्हीं का योगदान है, वो आपको देखने मिलता है। तो अभी तक हमने बात की मारवाड़ में, मारवाड़ के जो राठौड़ राजवंश है इसमें हमने देखी राव सिंहा जिन्हें जो संस्थापक है। सिंहा के बाद में आपने देखे आस्थान, आस्थान के बाद में आपको नाम देखने मिलता है दूहड़ नागणेची माता के मंदिर का फॉर्मेशन करवाया था। धांधल, इनका कोई विशेष योगदान देखने मिलता है नहीं मिलता है। पाबूजी राजस्थान के महत्वपूर्ण लोक देवता, लोक देवता वाले टॉपिक में कवर हो जाएँगे। राव मल्लीनाथ ये भी लोक देवता है, लोक देवता वाले टॉपिक में कवर हो जाएँगे। मल्लीनाथ जी के बाद में आपको देखने मिलता है चुंडा मंडोर, इन्हें दहेज में प्राप्त हुआ था, प्रतिहारों की राजकुमारी से इन्होंने शादी की थी। चुंडा के बाद में देखने मिलता है काना रणमल, रणमल कालांतर में मेवाड़ चले जाते हैं। फिर आपको देखने मिलता है जोधा, राव सातल, राव सुजा, राव गांगा और गंगा के गंगा के बाद में आपको देखते हो मालदेव। चुंडा के संबंध में हमने देखी जानकारी कि इन्हें मंडोर दहेज में प्राप्त हुआ था और जोधा के संबंध में जानकारी हमने की कवर की कि इन्होंने जोधपुर फोर्ट है, जोधपुर में मेहरानगढ़ फोर्ट है, उसका डेवलपमेंट किया था और जोधपुर शहर है, इसकी स्थापना इन्होंने की थी। 1459 में इन्होंने इसकी स्थापना की थी 12 मई। एंड इन्हें मंडोर वाला जो लोकेशन है, मारवाड़ है, वो आवल बावल की संधि ही थी। 1453 उसके में प्राप्त हुआ था आवल बावल की संधि के तहत। इन्हीं के बेटा था बीका बीका ने बीकानेर शहर की स्थापना की थी। अक्षय तृतीया वाले दिन हमने देखा था कि बीकानेर में स्थापना दिवस मनाया जाता है। तो बीकानेर का स्थापना दिवस है, वो वैशाख शुक्ल जो तृतीया होती है, यानी अक्षय तृतीया है, उसको माना जाता है। तो ये हमने त्यौहार वाले टॉपिक है, उसमें कवर किया था। इसके बाद में कुछ छोटे शासक आप देखोगे, राव सातल, सूजा, गांगा। गांगा की हत्या करके मालदेव शासक बना था। मालदेव को मारवाड़ की हिस्ट्री में पितृ हत्या शासक के रूप में जाना जाता है। बावन युद्ध किए थे, अट्ठावन परगने जीते थे। सोजत और पोकरण पहले स्टार्टिंग में दो ही परगने थे। इन्होंने बीकानेर के कल्याणमल है, उसे 1541 में पाहिबा साहिबा के युद्ध में हराया था। फिर कालांतर में पंद्रह में गिरीश सुमेल के युद्ध में ये हार जाते हैं शेरशाह सूरी से। उसके बाद में जो शासक देखने मिलते हैं वो आपको देखने को मिलता है चंद्रसेन। प्रताप से कंटिन्यू इन्होंने क्या किया था, संघर्ष किया था। प्रताप की शरण में इनके भाई उदय सिंह और राम है, उनसे वो चले गए थे। तो इनका विवाद भाई उदय सिंह और राम है, उनके साथ भी आपको देखने मिलता है। एंड अकबर के साथ भी इनका विवाद है, वो आपको देखने मिलता है। जब अकबर भादराजून अटैक करता है तो ये सिवाना चले जाते हैं, सिवाना अटैक करता है तो पिपलून चले जाते हैं, काणुंजा चले जाते हैं और सिंचाई। इस प्रकार इन्होंने कभी भी अकबर है उसकी अधीनता स्वीकार नहीं की थी और एक छोटे से क्षेत्र विषय से ही मारवाड़ की जो स्वतंत्रता है उसके लिए संघर्ष है वो किया था। तो चंद्रसेन है उसका योगदान आप अकबर के साथ विवाद में देखने मिलता है। तो पेंटिंग के रिगार्डिंग इनका योगदान आप नहीं देखते हैं। उसके बाद में नाम आप देखते हो मोटा राजा उदय सिंह। उदय सिंह है, उन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार कर ली थी और उसके बाद में अब पेंटिंग है उसका डेवलपमेंट आपको देखने मिलेगा। गज सिंह नाम देखते हो एक नाम गज सिंह के बेटे जो अमर सिंह थे, उनके जीवन की वो महत्वपूर्ण घटना मतीरे की राड़ के रूप में जानी जाती है सोलह सौ चौवालीस की बीकानेर के करण सिंह के साथ। इसके अलावा आपको महत्वपूर्ण शासक हम देखते हैं सूर सिंह। सूर सिंह जिनके टाइम पर ढोला मारू का चित्रण हुआ था मारवाड़ में। वीर जी ने रागमाला का चित्रण किया था तो सूर सिंह का जीवन देखते हो। एंड इसके बाद में आपको देखने मिलता है जसवंत सिंह का टाइम पीरियड। महत्वपूर्ण शासकों में आप जसवंत सिंह का टाइम पीरियड देखोगे। जसवंत सिंह है इन्हीं के टाइम पीरियड में आपको मुगल उत्तराधिकार संघर्ष है वो देखने मिलेगा। तो इन्होंने मुगल उत्तराधिकार संघर्ष है इसमें भाग लिया था। धर्मत, खजुआ और जो सामूगढ़ वाले युद्ध हैं उनमें इन्होंने जसवंत सिंह ने भाग लिया था। इन्हीं की जो रानी थी हाड़ी रानी जसमादे, उन्होंने बाद में जसवंत सिंह जब धर्मत के युद्ध में भाग लेकर वापस बीच युद्ध से ही वापस आ जाते हैं तो जसमादे ने जो फोर्ट है उसके दरवाजे बंद कर लिए थे। तो ये आपने कहानी है वो सुनी होगी जसवंत सिंह के रिगार्डिंग ही। इन्हीं जसवंत सिंह है, इनके टाइम पर कालांतर में आपको राजस्थान की जो मारवाड़ स्कूल है उसमें मुगल प्रभाव देखने को मिलेगा। यानी कि जो पेंटिंग होगी उस पेंटिंग में आपको दरबार में शान शौकत देखने को मिलेगी। हाशिया छोड़ने की जो प्रथा इसमें चलती थी मुगलों में, हाशिया छोड़ने की प्रथा वो इस टाइम पीरियड में आपको देखने मिलेगी। तो ये प्रभाव मुगल प्रभाव है वो इस जसवंत सिंह के टाइम पीरियड में आपको देखने मिलता है। जसवंत सिंह के बाद में आते हैं इंद्र सिंह, अजीत सिंह। अजीत सिंह है, इनका जीवन महत्वपूर्ण रूप से राजनीतिक घटनाओं के लिए याद किया जाता है। इनका औरंगज़ेब से के साथ विवाद था और अजीत सिंह और अजीत सिंह के एक दरबारी विद्वान थे राव दुर्गादास। तो राव दुर्गादास और अजीत सिंह हैं, इनका जीवन है वो संघर्ष में चला गया था। राजनीतिक संघर्ष के लिए इन्हें याद किया जाता है। औरंगज़ेब के साथ मृत्यु, औरंगज़ेब के साथ कंटिन्यू इन्होंने विरोध किया था। औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद में ये अजीत सिंह है, ये मारवाड़ की गद्दी है उस पर बैठते हैं दरबारी समझौते के तहत। तो ये अजीत सिंह का नाम आपको देखने मिलेगा। अजीत सिंह के बाद में आप महत्वपूर्ण शासक देखते हो अभय सिंह। अभय सिंह है, इनके जीवन की महत्वपूर्ण घटना आपको खेजड़ली घटना देखने मिलती है।
जो अमृता देवी विश्नोई के नेतृत्व में तीन सौ तिरसठ जो विश्नोई थे, व्यक्ति थे, उन्होंने क्या की थी, अपने प्राणों की जान दी थी पेड़ों की रक्षा के लिए तो वो अभय सिंह के टाइम पीरियड की घटना है, वो आपको देखने मिलती है। एंड इसके अलावा आपको नेक्स्ट आप शासक देखोगे मान सिंह। मान सिंह है, इनका टाइम पीरियड जो पेंटिंग है, जोधपुर की पेंटिंग है, उसके लिए गोल्डन टाइम पीरियड था। इन्हीं के टाइम पर नाथ संप्रदाय का प्रभाव बढ़ गया था। ऐसा क्यों हुआ था? क्योंकि मान सिंह है, इनका अपने भाइयों के साथ विवाद था तो बाद में जो वहाँ के नाथ संप्रदाय के एक प्रमुख व्यक्तित्व थे, देवनाथ। देवनाथ ने इनके राजा बनने की घोषणा की थी। राजा बनने के बाद में इन्होंने नाथ संप्रदाय है, इसको संरक्षण प्रदान किया। तो नाथ संप्रदाय के रिगार्डिंग चित्र है, वो आपको इनके समय में देखने मिलेंगे। इसके अलावा लास्ट आप देखते हो तख्त सिंह। महत्वपूर्ण शासकों में आप देखते हो मारवाड़ में तख्त सिंह। तख्त सिंह के टाइम पर आपको यूरोपीय प्रभाव है वो देखने को मिलता है। जो पेंटिंग है उस पर यूरोपीय प्रभाव आना स्टार्ट हो गया था। ए एच मुलर नामक एक व्यक्ति हुए थे। ए एच मुलर, उन्होंने दुर्गादास राठौड़ का चित्रण किया था। दुर्गादास राठौड़ वही हैं जिन्होंने अजीत सिंह के साथ मिलकर औरंगज़ेब के साथ संघर्ष किया। औरंगज़ेब की अधीनता, मुगल अधीनता स्वीकार करने से मना कर दिया था और औरंगज़ेब को राजा बनाने के लिए तीस वर्ष तक संघर्ष किया था। मारवाड़ के अणबिंदिया मोती के रूप में जिन्हें जाना जाता है, इस दुर्गादास राठौड़ का चित्रण है वो ए एच मुल्लर द्वारा किया गया था। तो ये थे मारवाड़ की हिस्ट्री में कुछ महत्वपूर्ण शासक। अब इनसे कनेक्ट करके हम मारवाड़ की पेंटिंग है उसको देख लेते हैं। तो मारवाड़ की पेंटिंग की जब बात करते हैं तो मारवाड़ की पेंटिंग में आपको एक शासक देखने को मिलता है मालदेव। मालदेव के टाइम पीरियड में डेवलपमेंट है वो स्टार्ट होता है जोधपुर की चित्रकला का स्वतंत्र डेवलपमेंट। महत्वपूर्ण जो चित्र बने थे उनमें आपको देखने को मिलता है चोखेलाव और उत्तराध्ययन सूत्र के चित्रण देखने को मिलते हैं। इसके बाद में आप शासक देखते हो सूर सिंह। सूर सिंह के टाइम पर ढोला मारू का चित्रण हुआ था। ढोला मारू का चित्रण वो इसी प्रकार है जो आपको एक विशेष पेंटिंग देखने को मिलती है ना, जिसमें एक व्यक्ति बैठा हुआ है, ऊँट का चित्रण आपको दिखाई दे रहा है, महिला का चित्रण देखने मिलता है। तो वो उस प्रकार के जो ढोला मारू वाला चित्रण है वो सूर सिंह के टाइम पर बनने स्टार्ट हुए थे। वीर जी ने रागमाला का चित्रण इनके टाइम पीरियड में किया था सोलह सौ तेईस ईस्वी में। इसके अलावा आप इसमें शासक देखते हो जसवंत सिंह। जसवंत सिंह के टाइम पर आपको मुगल प्रभाव देखने को मिलता है। वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव इनके टाइम पीरियड में देखने मिलता है। वल्लभ संप्रदाय में तो श्री कृष्ण उससे रिगार्डिंग चित्रण है वो देखने मिलता है, गायों के चित्रण देखने मिलता है। वही मुगल प्रभाव में आपको दरबार में शानो शौकत दिखाई देखने को मिलती है। हाशिया छोड़ने की जो प्र, आप प्रगति है वो इसमें देखने मिलती है। इस प्रकार के हैं वो जसवंत सिंह के टाइम पर पेंटिंग का डेवलपमेंट हुआ था। नेक्स्ट आते हैं मान सिंह। मान सिंह वाला गोल्डन टाइम पीरियड था। नाथ चरित्र, शिव पुराण चरित्र, इस प्रकार के डायग्राम है वो इनके टाइम पर बने थे मान सिंह के टाइम पर। एंड जो नाथ संप्रदाय का प्रभाव है वो इनके टाइम पर में बढ़ गया था। इसके अलावा हम देखें मतीराम, एक मतीराम नामक व्यक्ति है, उनकी पुस्तक है ललित मतीराम है, उनकी पुस्तक आपको देखने मिलती है रसरास या फिर ललित ललाम। इस आधार पर भी चित्रण है वो इनके टाइम पीरियड में ही मिलते हैं। मानसिंह के टाइम पीरियड, हमने कहा ना गोल्डन टाइम पीरियड था, तो इसके इनके टाइम पीरियड के अलग अलग चित्र प्राप्त हुए थे। और राउंडिंग सिक्सटी थ्री चित्र है वो वहाँ के महामंदिर से प्राप्त होते हैं। मानसिंह के टाइम पीरियड के महामंदिर है, वहाँ से सिक्सटी थ्री चित्र है वो प्राप्त होते हैं। मतीराम की रसराज पुस्तक है उसके आधार पर। नेक्स्ट जो शासक आते हैं तख्त सिंह। तख्त सिंह के टाइम पर यूरोपीय प्रभाव आ गया था। ए एच मुल्लर नामक एक व्यक्ति हुए थे, उन्होंने दुर्गादास राठौड़ है उनका चित्रण किया था। मारवाड़ की चित्रकला है, इसकी विशेषता आपको देखने मिलती है। प्रेम कहानियों का चित्रण इनकी पेंटिंग में देखने मिलेगा। बादलों का चित्रण इनकी पेंटिंग में देखने को मिलता है। साथ ही लाल पीले रंग की प्रधानता है वो भी देखने मिलती है। तो लाल पीले रंग की प्रधानता, बादलों का चित्रण इनके समय देखने मिलता है। लाल पीले रंग की प्रधानता है वो मारवाड़ शैली में आपको देखने मिलेगी। महत्वपूर्ण चित्रकार जब आप देखते हो तो इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है, सेफू छज्जू रामानाथ नाथा है, ये कौन सी पेंटिंग के रिगार्डिंग चित्रकार थे? तो ये थे मारवाड़ पेंटिंग के रिगार्डिंग। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है, रामा, छज्जू, नाथा और सेफू। इसके अलावा शिवदास, शंकरदास, अमरदास, दाना भाटी नामक जो पेंटर है वो भी देखने मिलते हैं। तो दास नाम से कौन कौन से इनमें कॉमन वर्ड है? दास, शिवदास, शंकरदास, अमरदास और भाटी, दाना भाटी नामक पेंटर है वो मारवाड़ शैली है, उसमें आपको देखने मिलते हैं, मारवाड़ स्कूल में देखने मिलते हैं। तो ये हमने बात की है मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग की। इसके अलावा हम देखते हैं किशनगढ़ जो शैली है उसकी पेंटिंग देखते हैं। किशनगढ़ जो उपशैली है पेंटिंग की, उसमें डेवलपमेंट आपको देखने मिलता है सावन सिंह या नागरिक दास के टाइम पर। सावन सिंह या नागरिक दास है, इनका टाइम पीरियड है वो गोल्डन एरा माना जाता है पेंटिंग के रिगार्डिंग। एंड जो महत्वपूर्ण पेंटर इनके टाइम पर हुए थे वो हुए थे मोरध्वज निहालचंद। मोरध्वज निहालचंद है, उन्होंने रसिक बिहारी, इन्हीं का नाम कहीं कहीं किसी बुक में देखने मिलता है, रसिक प्रिया। इस रसिक प्रिया या रसिक बिहारी का चित्रण किया था बनी ठणी के रूप में। वहीं अमीरचंद नामक एक जो चित्रकार है उन्होंने चांदनी रात की गोष्ठी है उसका चित्रण है वो किया था। तो किशनगढ़ शैली है, इसमें आपको देखने मिलेगा महिला सौंदर्य की प्रधानता आपको इसमें देखने मिलती है। मोरध्वज निहालचंद का नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, विभिन्न एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन पूछा जाता है मोरध्वज निहालचंद के द्वारा के रिगार्डिंग। बनी ठणी का चित्रण इनके द्वारा किया गया था। किशनगढ़ शैली से संबंधित ये व्यक्ति थे। एंड इसके अलावा अमीरचंद है, इनका नाम भी देखने मिलता है। चांदनी रात की गोष्ठी का चित्रण इन्होंने किया था। और अदर जो महत्वपूर्ण पेंटर हुए हैं उनमें आपको नाम देखने मिलेगा मदन सिंह, मूलराज, नानक राम, तुलसीदास, सूरध्वज, रामनाथ और लाडली दास।
तो किशनगढ़ शैली है, उसके महत्वपूर्ण चित्रकार कौन कौन से हैं? मदन सिंह, मूलराज, नानक राम, तुलसीदास, सूरध्वज, रामनाथ, लाडली लाडली दास। और जो मैक्सिमम रिपीटेड क्वेश्चन पूछा जाता है वो मोरध्वज निहालचंद के रिगार्डिंग पूछा जाता है, सावन सिंह या नागरीदास के रिगार्डिंग पूछा जाता है। तो इसके रिगार्डिंग हमने प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर किए थे उसमें हमने देखे थे। नेक्स्ट आपकी जो शैली आती है वो आती है नागौर उपशैली। पेंटिंग की जो एक शैली आती है मारवाड़ में वो आती है नागौर उपशैली। नागौर उपशैली में आपको पारदर्शी कपड़े का चित्रण देखने को मिलता है एंड भित्ति चित्रण की प्रधानता आपको इसमें देखने को मिलती है। बुझे हुए रंग, रंगों में कोई विशेष रूप से चटकीले रंग नहीं है, उदासीनता आपको इसमें देखने को मिलती है कि तो बुझे हुए रंग है वो इसमें देखने को मिलेंगे नागौर उपशैली है उसके अंतर्गत। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर है उसमें हम बीकानेर उपशैली है उसको कवर करेंगे, तो उसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट जानकारी वो कवर कर लेते हैं। बीकानेर उपशैली है, इसके अंतर्गत आप योगदान देखोगे राय सिंह और अनूप सिंह के टाइम पीरियड पे जो शासक हुए हैं, राय सिंह इनके टाइम पर जो बीकानेर शैली है उसमें पेंटिंग स्टार्ट होती है। वहीं अनूप सिंह है, अनूप सिंह का टाइम पीरियड है वो गोल्डन एरा रहा था पेंटिंग के रिगार्डिंग। और बीकानेर की पेंटिंग है, उनके जो भी पेंटर हुए थे उन्होंने नेम और डेट है वो पेंटिंग में मेंशन करना स्टार्ट कर दिया था। तो जो नेम और डेट मेंशन करने वाले पेंटर थे वो बीकानेर पेंटिंग के रिगार्डिंग थे। शेखावटी पेंटिंग है उसमें भी आपको इस प्रकार की विशेषता देखने को मिलती है। तो शेखावटी और बीकानेर शैली है वही दो ऐसी शैलियाँ हुई हैं राजस्थान में जिनमें नाम और डेट है वो देखने को मिलती है। इसके अलावा लाल पीले रंग की, लाल और बैंगनी रंग और स्लेटे रंग की प्रधानता इसमें इस शैली में आपको देखने को मिलेगी। पेंटिंग की दो स्टाइल आपको इसमें देखने को मिलती है, उस्ता कला और मथरेना कला। उस्ता कला है वो ऊँट की जो इसकी खाल होती थी उस पर सोने की कारीगरी करने को कहते हैं। वही मथरेना कला है वो जैन कलाकारों के रिगार्डिंग थी। तो उस्ता कला है उसमें ऊँट की खाल पर चित्रांकन का कार्य किया जाता था, ऊँट की खाल पर सोने का चित्रांकन का कार्य किया जाता था। इसके रिगार्डिंग जो महत्वपूर्ण पेंटर हुए हैं वो हुए हैं रामलाल हसन, हिसामुद्दीन, हासिर खां, ईसा और साहिबदीन। तो जो मेजर कलाकार उस्ता कलाकार के हुए हैं वो है रामलाल हसन, हेशादीन, हिसामुद्दीन, आसिर खां, ईसा और साहिदीन। और मथरेना कला कला के जो महत्वपूर्ण पेंटर हुए हैं वो हैं मुन्ना लाल, चंदूलाल और मुकुंद। मुन्ना लाल, चंदूलाल और मुकुंद, इनके रिगार्डिंग एक एग्जाम में क्वेश्चन है वो भी पूछा गया है। जैन कलाकार थे मुन्ना लाल, चंदूलाल, मुकुंद, ये मथराना कला है उसके पेंटर थे। मथराना कला कला के अंतर्गत क्या किया जाता है, आला गिला पद्धति के तहत ही ना पेंटिंग का कार्य है वो किया जाता था।
दीवार पर पेंटर, पेंटिंग का कार्य है, वो किया जाता था आला गिला प्रोसेस के तहत ही। वहीं उसका किला है, उसमें ऊँट की खाल पर चित्रांकन का कार्य है, वो किया जाता था। ये थी बीकानेर शैली की पेंटिंग और बीकानेर के शासक और अजमेर के शासक के रिगार्डिंग जानकारी है, वो हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर है, उसके अंदर डिटेल से कवर कर लेंगे। आज की वीडियो लेक्चर है वो थोड़ी लॉन्ग हो गई है तो इसको हम इस यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे आगे का पार्ट है वो कवर करेंगे। तो आराम से खुश रहिए, मस्त रहिए और हार्ड वर्क है वो करते रहिए और इसी के साथ है वो ये वीडियो सीरीज़ है वो यहीं पे समाप्त होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय, thank you. और वीडियो अगर पसंद आती है तो please like, share and comment कीजिए। कोई भी आपका सजेशन रहता है तो वो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। नोट्स वगैरह आपको चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। आपके कोई भी सुझाव होते हैं तो आप पर्सनल रूप से टेलीग्राम ग्रुप है उसके अंदर अपने मेंशन है वो कर सकते हैं। तो इसी के साथ है ये वीडियो है यहीं पे समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। बने रहिए हमारे साथ, खुश रहिए, मस्त रहिए और अपनी स्टडी है उसको कंटिन्यू रखें।